गुजरात का सौराष्ट्र, जहां विराजमान है भगवान सोमनाथ और द्वारका में श्री कृष्ण, इन्हीं के पास जूनागढ़ में स्थित है गिरनार। लाखों श्रद्धालुओं की आस्था का प्रतीक और आध्यात्म का यह क्षेत्र जितना खूबसूरत है उतना ही कठिन है। लंबी चढ़ाई और थका देने वाले रास्ते दर्शन को बना देते हैं कठिन। श्रद्धालुओं की इस कठिनाई को समझते हुए हमारे प्रधानमंत्री और तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने गिरनार को रोप वे से जोड़ने का निश्चय किया था, जिसे मूर्त रूप मिला मुख्यमंत्री श्री विजय भाई रूपाणी के मार्गदर्शन में गुजरात टूरिज्म के अथक प्रयासों से। ये प्रोजेक्ट है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तथा मोटेरा स्टेडियम के बाद तीसरा यूनिक प्रोजेक्ट और विश्व का सबसे बड़ा मंदिर रोपवे प्रोजेक्ट, जिसकी लंबाई है दो हज़ार तीन सौ बीस मीटर और ऊंचाई नौ सौ मीटर। क्षमता है एक हज़ार यात्री प्रति घंटे, जिसमें कुल पच्चीस कैबिन, जिसमें खास फ्लोर ग्लास वाला कैबिन भी है। भवनाथ की तलहटी से अंबाजी की चोटी तक पचपन सौ सीढ़ियों का अंतर मात्र आठ मिनट में पूरा करेगा, जिसे बनाया गया है पी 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 मोड द्वारा एक सौ तीस करोड़ रुपयों की लागत से। साथ ही गुजरात पवित्र यात्राधाम विकास बोर्ड द्वारा मां अंबा के मंदिर तक पहुंचने तक बुनियादी सुविधा तथा सौंदर्यकरण का कार्य भी किया गया है। इस परियोजना से न केवल श्रद्धालुओं बल्कि पर्यटकों को एक गंतव्य के रूप में आकर्षित करने और पूरे क्षेत्र के विकास पर ध्यान केंद्रित किया गया है। इन सभी का शुभारंभ करने जा रहे हैं माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी। गिरनार रोपवे, आस्था का नया सेतु।